फ्रेंड्स, आज हम लोग बाल विकास के 25 क्वेश्चन देखेंगे जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। इन 25 क्वेश्चनों को हम लोग एक के बाद एक देखते जाएँगे। आप भी अपना मिलाते जाइए कि आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, ताकि हमको ये पता चल सके कि आप कहाँ हैं। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन हमसे ये कह रहा है कि बाल विकास का अर्थ है। सिंपली वो ये जानना चाह रहा है कि बाल विकास किसे कहते हैं। व्यवहार में परिवर्तन को, बालक का गुणात्मक व परिमाणात्मक परिवर्तन को, बालक का गुणात्मक विकास या व्यक्तित्व में परिवर्तन। बाल विकास का अर्थ है, तो इसका सही आंसर होगा बालक का गुणात्मक व परिमाणात्मक परिवर्तन। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन हमसे कह रहा है बाल विकास की प्रकृति कैसी मानी जाती है। बाल विकास की प्रकृति कैसी मानी जाती है? पहला विज्ञानमयी, दूसरा अप्राकृतिक, तीसरा अनिश्चित और चौथा अवैज्ञानिक। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन विज्ञानमयी। फिर हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर तीन। तीसरा हमसे ये कह रहा है बाल अध्ययन का पिता कौन है। बाल अध्ययन का पिता कौन है? फ्रायड, ड्रेवर, स्टैनले हॉल या डार्विन। तो इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर तीन स्टैनले हॉल। ठीक है, चौथा कह रहा है बाल विकास की उपयोगिता है। बाल विकास की उपयोगिता है बाल निर्देशन में, बालकों के स्वभाव को समझने में, बालकों के शिक्षण में और उपर्युक्त सभी। तो जो बाल विकास की उपयोगिता है ना, ये बाल विकास की उपयोगिता बाल निर्देशन में भी है, बालकों के स्वभाव को समझने में भी है और बालकों के शिक्षण में भी है, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर चार सही होगा। फिर कह रहा है पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता क्या है। पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता क्या है? जिज्ञासा, इसकी विशेषता क्या है? जिज्ञासा, खिलौनों में रुचि, नवीन पद्धतियां या उपर्युक्त सभी। तो इस वाले क्वेश्चन का भी ऑप्शन जो होगा चौथा सही होगा, उपर्युक्त सभी। पूर्व बाल्यावस्था की विशेषताओं में जिज्ञासा भी आती है, खिलौनों में रुचि भी आता है और नवीन पद्धतियां भी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन ये कह रहा है उत्तर बाल्यावस्था की विशेषता है। उत्तर बाल्यावस्था की विशेषता क्या क्या है? आत्मनिर्भर होना, मित्र मंडली या समूह निर्माण, स्वतंत्र होना या उपर्युक्त सभी। तो इसका भी ऑप्शन नंबर चार सही होगा, उपर्युक्त सभी। यानी उत्तर बाल्यावस्था की विशेषताओं में से आत्मनिर्भर होना, मित्र मंडली या समूह का निर्माण और स्वतंत्र होना, ये तीनों सही है। बाल विकास कब संपन्न होता है? बाल्यावस्था में, शैशवावस्था में, जीवन पर्यंत चलता रहता है और किशोरावस्था में। तो ये आपका जो क्वेश्चन है, इसमें बाल विकास कब संपन्न होता है, तो ये कभी संपन्न नहीं होता है, ये जीवन पर्यंत चलता रहता है।
फिर अगला क्वेश्चन, बाल विकास को कितने भागों में बांटा गया है? बाल विकास को कितने भागों में बांटा गया है? दो भाग में, चार भाग में, पांच भाग में या तीन भाग में? तो बाल विकास को जो है टोटल चार भागों में बांटा गया है, यानी इसका ऑप्शन नंबर तीन सही होगा। शैक्षिक दृष्टि से बाल विकास की अवस्थाएं हैं, शैक्षिक दृष्टिकोण से बाल विकास की अवस्थाएं हैं किशोरावस्था, बाल्यावस्था, शैशवावस्था या तीनों। ठीक है, तो इसमें जो बाल विकास की शैक्षिक दृष्टि से इसमें भी हमारा ऑप्शन नंबर चार सही होगा और ये तीन की तीनों अवस्थाएं हैं। बाल विकास को सर्वाधिक प्रभावित करने वाला कारक है यौन शिक्षा, बुद्धि परीक्षण, खेलकूद का मैदान या सुंदर विद्यालय भवन। ये देखिए, बाल विकास को सबसे ज़्यादा प्रभावित करने वाली बात पूछी जा रही है, तो बाल विकास को सबसे ज़्यादा प्रभावित करने वाला जो कारक होगा ये होगा हमारा खेलकूद का मैदान। ठीक है, बाल विकास में, बाल विकास में चार ऑप्शन है, देखना है कि क्या सही होगा। गर्भावस्था से किशोरावस्था तक का अध्ययन होता है, दूसरा प्रक्रिया पर बल दिया जाता है, तीसरा वातावरण और अनुभव की भूमिका पर बल दिया गया है, और चौथा इन सब में। तो बाल विकास में ये चार की चारों चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं, यानी गर्भावस्था से किशोरावस्था तक का अध्ययन किया जाता है, प्रक्रिया पर भी बल दिया जाता है और वातावरण और अनुभव की भूमिका पर भी बल दिया जाता है। फिर है बाल विकास का अध्ययन क्षेत्र है, तो बाल विकास का अध्ययन क्षेत्र पहला ऑप्शन वैयक्तिक विभिन्नताओं का अध्ययन, बाल विकास की विभिन्न अवस्थाओं का अध्ययन, वातावरण के बाल विकास पर पड़ने वाले प्रभावों का अध्ययन और उपर्युक्त सभी। तो इस क्वेश्चन का भी ऑप्शन सही होगा उपर्युक्त सभी। अगला क्वेश्चन, विकास शुरू होता है, विकास कब शुरू होता है? उत्तर बाल्यावस्था से, प्रसव पूर्व अवस्था से, शैशवावस्था से या पूर्व बाल्यावस्था से। तो ये जो विकास शुरू होता है ये विकास शुरू होता है प्रसव पूर्व अवस्था से। ठीक है, अगला क्वेश्चन, विकासात्मक बल बाल मनोविज्ञान का जनक किसे कहा जाता है या विकासात्मक बाल मनोविज्ञान के जनक कौन है? ठीक है, इसको सोचिए और इसका आंसर दीजिए। फ्रायड को कहा जाता है, ब्रूनर को कहा जाता है, जीन पियाजे को कहा जाता है या केली को कहा जाता है। ये कहा जाता है जीन पियाजे को। ठीक है, खिलौनों की आयु कहा जाता है। ठीक है, खिलौनों की आयु किस स्टेज को कहा जाता है, ये हमसे क्वेश्चन नंबर 15 में पूछा जा रहा है। पूर्व बाल्यावस्था को, उत्तर बाल्यावस्था को, शैशवावस्था को, इनमें से सभी। तो इनमें से सभी तो हो नहीं सकता है। ठीक है, बाकी इन तीनों में ही हमें सोचना है। तो खिलौने की आयु कही जाती है पूर्व बाल्यावस्था को।
ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, बाल मनोविज्ञान के अनुसार शिक्षा के क्षेत्र में मुख्य स्थान है, मुख्य स्थान है बालक का, प्रशासक का, अध्यापक का या अभिभावक का। तो भाई बाल मनोविज्ञान की बात अगर कर रहा है तो सबसे इंपॉर्टेंट तो होगा इसमें बालक ही होगा। ठीक है, उसके बाद अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, शैशवावस्था में शिशु होता है, शैशवावस्था में शिशु होता है, सामाजिक होता है, आत्मकेंद्रित होता है, संवेगात्मक होता है, दृष्टि से दृढ़ होता है या संवेगात्मक रूप से अस्थिर होता है। तो जो शैशवावस्था का जो टाइम पीरियड है उस समय जो बच्चा होता है ये आत्मकेंद्रित होता है, ठीक है ना, आत्म केंद्रित होता है। क्वेश्चन नंबर एटीन, निम्न में से कौन सी पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है? ये जो चार ऑप्शन है इनमें से कौन सी पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है? पहला, दल या समूह में रहने की अवस्था, दूसरा, अनुकरण करने की अवस्था, तीसरा, प्रश्न करने की अवस्था और चौथा, खेलने की अवस्था। तो इसमें हमारा ऑप्शन सही होगा ऑप्शन नंबर तीन, प्रश्न करने की अवस्था। ये जो है ना पूर्व बाल्यावस्था की अवस्था नहीं है, विशेषता नहीं है। फिर अगला क्वेश्चन, उत्तर बाल्यावस्था में बालक भौतिक वस्तुओं के किस आवश्यक तत्व में परिवर्तन समझने लगते हैं? उत्तर बाल्यावस्था में यानी वो क्या-क्या परिवर्तन देखने लगता है। तो ये होगा द्रव्यमान में, द्रव्यमान और संख्या में, संख्या में, या ऑप्शन नंबर चार द्रव्यमान संख्या और क्षेत्र में। तो इसका हमारा जो ऑप्शन सही होगा ऑप्शन नंबर चार सही होगा। ये सभी चीज़ों में अंतर देखने लगता है, द्रव्यमान में भी देख पाता है, समझ पाता है, संख्या में भी परिवर्तन को समझ पाता है और क्षेत्र में भी, ठीक है ना, क्या डिफरेंस हुआ, कितना परिवर्तन हुआ, ये वह समझ पाता है। ठीक है, निम्न में से कौन सा विकासात्मक कार्य उत्तर बाल्यावस्था के उपर्युक्त नहीं है? यहाँ ध्यान देना है कि हमसे पूछा जा रहा है नहीं है, ठीक है ना। पहला दे रहा है सामान्य खेल के लिए आवश्यक शारीरिक कुशलताएँ सीखना, दूसरा पुरुषोचित या स्त्रियोचित सामाजिक भूमिकाओं को प्राप्त करना, तीसरा वैयक्तिक आत्मनिर्भरता प्राप्त करना और अपने हम उम्र बालकों के साथ रहना। तो यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन सही होगा ये सही होगा पुरुषोचित या स्त्रियोचित सामाजिक भूमिकाओं को प्राप्त करना, option number two. Question number twenty one, बाल विकास के अध्ययन में निम्नलिखित में से किन बातों को शामिल किया जाता है? यानी एक से ज़्यादा ऑप्शन यहाँ सही होंगे। पहला दे रहा है आयु के साथ होने वाले परिवर्तन का क्या स्वरूप होता है, दूसरा बालक में होने वाले परिवर्तनों का विशेष आयु के साथ क्या संबंध होता है, तीसरा बालकों में पाई जाने वाली व्यक्तिगत विभिन्नताओं के लिए किस प्रकार के आनुवांशिक एवं परिवेशजन्य प्रभाव उत्तरदायी होते हैं। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन जो सही होगा ये सभी, यानी ये जितने भी पॉइंट हैं ये चार के चारों हमारे सही हैं, सॉरी तीन के तीनों हमारे सही हैं। ठीक है, अगली बात, विकास की प्रक्रिया में खाली जगह, विकास की प्रक्रिया में खाली जगह जीवन मूल्यों, व्यक्तित्व, व्यवहार इत्यादि का विकास भी शामिल है। तो खाली जगह में क्या होना चाहिए? दृष्टिकोणों का, स्वभाव का, रुचियों का, आदतों का। यहाँ भी एक से ज़्यादा सही है और इसमें जो सही होगा इसमें भी ये सभी के सभी होने चाहिए। यानी विकास की प्रक्रिया में दृष्टिकोण का, स्वभाव का, रुचि का और आदतों के जीवन मूल्यों, व्यक्तित्व, व्यवहार इत्यादि का विकास शामिल होगा। ठीक है। शिक्षा मनोविज्ञान में खाली जगह में होने वाले मानव विकास का अध्ययन किया जाता है। शैशवावस्था का, किशोरावस्था का, बाल्यावस्था का या वयस्कावस्था का। यहाँ भी एक से ज़्यादा ऑप्शन सही होने हैं और यहाँ पे हमारा जो सही होगा वो ये होगा कि हमारा एक, दो और तीन सही है। ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन ये कह रहा है कि छः से ग्यारह वर्ष के, छः से ग्यारह वर्ष के आयु के बालकों की विशेषता है। छः से ग्यारह वर्ष के आयु के बालकों की बात कर रहा है तो यहाँ पे हमको ये देखना होगा कि बालक स्वाभाविक एवं सक्रिय अधिगम करता होते हैं। दूसरा, सीखने के लिए शिक्षकों पर निर्भर होते हैं। तीसरा, बालक शिक्षकों से ज्ञान प्राप्त करते हैं। और चौथा, बालक सीखने में रुचि नहीं रखते हैं। तो इस क्वेश्चन पे ध्यान से देखिएगा और इसमें जो सही होगा वो ये होगा कि छः से ग्यारह साल आयु वर्ग के जो बालक हैं उनकी जो स्पेशलिटी है या विशेषता है वो यह है कि बालक स्वाभाविक एवं सक्रिय अधिगम करता होते हैं। और आज का आखिरी क्वेश्चन, आखिरी क्वेश्चन हमसे ये कह रहा है छः या सात वर्ष का बालक दूसरे के विचारों को स्वीकार करने के योग्य नहीं होता है। ऑप्शन हमसे ध्यान देना है, नहीं होता है। पहला, क्योंकि वह बहुत छोटा है। दूसरा, क्योंकि वह अहम केंद्रित होता है। तीसरा, क्योंकि वह कल्पनाशील होता है। और चौथा, क्योंकि वह बुद्धिमान नहीं होता है। तो यहाँ पे सबसे सही ऑप्शन जो होगा कि छः या सात वर्ष का जो बालक होता है वह दूसरों को विचारों को इसलिए नहीं ग्रहण कर पाता है क्योंकि वह अहम केंद्रित होता है। वह अपने आप के बारे में ही सोचता रहता है, अपने आप से ही वह बातें करता रहता है। अहम केंद्रित मतलब अपने आप में ही बिजी है, ईगोसेंट्रिक जिसको कहा जाता है। ठीक है, तो अभी हम लोगों ने 25 क्वेश्चन देखे, आप अपना देखिए कि आपके कितने सही हुए। मिलते हैं हम लोग अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.